Subscribe कीजिए टेक्नोलॉजी टिप्स यूट्यूब चैनल को और दबाइए घंटे के बटन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों।
दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने ब्लॉग वेबसाइट में किस तरह से Meta tags Discripsion लगाएंगे और कहां से जनरेट करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल है। दोस्तों अगर आप अपने ब्लॉग वेबसाइट को रैंक करवाना चाहते हैं गूगल सर्च इंजन में या किसी भी तरह के सर्च इंजन में दोस्तों, तो आप अपने ब्लॉग वेबसाइट के लिए Meta tags Discripsion ज़रूर जनरेट करें और अपने टेम्पलेट में ज़रूर लगाएं ताकि सर्च इंजन समझ सके कि ये किस तरह का वेबसाइट है, इसमें आप लोग क्या करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आगे जान लेते हैं कि इसे हम लोग कैसे करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो वीडियो के नीचे जो दिया गया लाल कलर का बटन है उसको फटाफट दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप हमारे लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको हमारे Discripsion में जाना होगा, वहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली आप चले आइएगा हमारे वेबसाइट पे। यहाँ पे बहुत कुछ मैंने लिखा है कि आप लोग किस तरह से कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं और ये होता क्या है, ये सब सारी जानकारी हमने यहाँ पे पोस्ट कर दी है। और यहाँ पे आर्टिकल की मदद से आप अपने ब्लॉग वेबसाइट पे भी लगा सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे ट्यूटोरियल बना रहे हैं तो आपको हम यहाँ पे लगा के दिखा देते हैं कैसे लगाना है। तो सिंपल है, हमें यहाँ पे क्लिक here के ऊपर यहाँ जो देख रहे हैं ये जो क्लिक here है इसके ऊपर हम लोग क्लिक करके नया टैब ओपन कर लेते हैं और आपको यहाँ पे डायरेक्टली इसके वेबसाइट पे यहाँ पे ले जाया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे वेबसाइट में आ चुके हैं, नेट बहुत स्लो है इसीलिए मैं इसको पूरा खुलने का इंतज़ार नहीं करूँगा। स्क्रॉल डाउन कीजिएगा दोस्तों, ये बहुत पुरानी वेबसाइट है और बहुत अच्छी वेबसाइट है। यहाँ पे आपको Discripsion डालना है, यहाँ पे कीवर्ड डालना है, यहाँ पे आर्थर नेम जो भी डालना चाहते हैं डाल सकते हैं और यहाँ पे ऑल करना है और यहाँ पे हम लोग क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे जो बॉक्स है इसके ऊपर यहाँ पे दिखेगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले Discripsion, तो Discripsion आपको आपके ब्लॉग में जो भी आपने Discripsion रखा है बस वही डालना है। तो सिंपल है, हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ बेसिक पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद हम लोग यहाँ पे इसे पेस्ट करेंगे। अब बात रही दोस्तों कीवर्ड, तो कीवर्ड भी हम यहीं से लेंगे। तो यहाँ पे सिंपली Search preference के ऊपर क्लिक करेंगे और ये जो Meta tags Discripsion है इसी को कहते हैं कीवर्ड। तो हम लोग यहाँ पे इसको सिंपली कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पे कीवर्ड के ऊपर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग दे देते हैं आर्थर नेम। आप यहाँ पे अपना नाम भी दे सकते हैं। तो चलिए हमने दे दिया IA technical Hindi. Simple यहाँ पे क्रिएट Meta tag के ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे पूछा जा रहा है आप श्योर हैं? जी हाँ श्योर हैं, तो ओके कर देना है। और यहाँ पे जो देख रहे हैं आप, ये हमारा कीवर्ड यानी जनरेट हो चुका है। और यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि आपको लगाना कहाँ है, तो हेड टैग के नीचे लगाना है, ठीक है। तो सिंपली हम लोग यहाँ से इसे कॉपी करेंगे।
कॉपी कर लिया हमने, सबको सेलेक्ट करके कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद हम लोग सिंपली अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड पे जाएंगे और थीम के ऊपर क्लिक करेंगे। थीम के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं तो थीम हमारा यहाँ पे ओपन हो गया और यहाँ पे एडिट HTML के ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे। एडिट कर लेते हैं टेम्पलेट को और कुछ नहीं करना है, बस सिंपल सा प्रोसेस है। ये थोड़ी देर के लिए ही मेहनत है दोस्तों। मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि एक बार आपने ब्लॉग वेबसाइट को सेट कर लीजिएगा तो बस आपको सिर्फ यहाँ पर जो भी करना है सिर्फ पोस्ट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर से चौथे नंबर पे हेड होता है, इसको हम लोग यहाँ पे कर्सर रखेंगे, सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल इंटर मारेंगे और यहाँ पे हम लोग इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद हम लोग इसे यहाँ पे सेव थीम करेंगे। सेव थीम कर देते हैं और ये देखते हैं कि सेव होता है कि नहीं होता है। तो यहाँ पे फाइनली दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सेव हो चुका है। अब हमारा इसका भी काम ख़त्म, यानी कम्प्लीटली हमारा ब्लॉग वेबसाइट का SEO भी होता जा रहा है और हम लोग पोस्ट भी करते जा रहे हैं। और हमें अभी यहाँ पे कुछ नहीं करना है, किसी तरह का भी कोई भी फंडा है ही नहीं। तो अब कुछ नहीं करना है दोस्तों। अब सिंपली हमारा वेबसाइट यहाँ पे कम्प्लीटली तैयार हो चुका है। अब हमें एक ही काम करना है, इसका बैकलिंक जनरेट करना है और सारे सर्च इंजन में सबमिट करना है और 2 4 5 पोस्ट हमें लिखना है और सिंपल सा प्रोसेस है, हम लोग अप्लाई करेंगे गूगल एडसेंस के लिए। मुबारक हो दोस्तों, ट्यूटोरियल बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है और जैसे ही एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा तब हम आपको ज़रूर बताएंगे कि ऐड वगैरह कैसे लगा सकते हैं। अगर एडसेंस का अप्रूवल मिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो हम अपने वेबसाइट के ऊपर जो यहाँ पे ऐड लगाते हैं, इस तरह का हम जो ऐड लगाते हैं तो इसी तरह का हम आपको बता देंगे कि कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.